Hello everyone, welcome to Engineers Education Point. इस वीडियो में LUCENT'S OBJECTIVE का प्रमुख पुरस्कार तथा सम्मान का क्वेश्चन नंबर इकहत्तर से करेंगे। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर क्या है देखिए, खेलों की कोचिंग में उत्कृष्टता के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? खेलों की, की कोचिंग में उत्कृष्टता के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो ये पुरस्कार है द्रोणाचार्य पुरस्कार। बहत्तर नंबर है, धर्म की उन्नति के क्षेत्र में सराहनीय प्रयास हेतु कौन सा पुरस्कार प्रदान किया जाता है? धर्म की उन्नति के क्षेत्र में सराहनीय प्रयास हेतु कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो ये पुरस्कार है टेम्पलटन पुरस्कार, टेम्पलटन पुरस्कार। तिहत्तर नंबर है, राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार सर्वप्रथम किसे मिला है? रास-, राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार जो है सबसे पहले किसको दिया गया था? तो ये है मदर टेरेसा। चौहत्तर नंबर है, महात्मा गांधी शांति पुरस्कार के तहत कितनी पुरस्कार राशि प्रदान की जाती है? महात्मा गांधी शांति पुरस्कार के तहत कितना राशि दिया जाता है? एक करोड़ रुपया दिया जाता है। पचहत्तर नंबर है, भारत सरकार ने हाल ही में सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम पर एक असैनिक, असैनिक पुरस्कार गठित किया है। यह पुरस्कार किस क्षेत्र में योगदान के लिए है? तो ये पुरस्कार जो है भारत की एकता और अखंडता के लिए है। कौन सा पुरस्कार है? असैनिक पुरस्कार है सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम पे, जो भारत की एकता और अखंडता के लिए दिया जाता है। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, अत्याचारों के खिलाफ आवाज उठाने एवं संघर्ष करने वाली साहसी महिलाओं को कौन सा पुरस्कार प्रदान किया जाता है? तो ये पुरस्कार है नीरजा भनोट पुरस्कार। अत्याचारों के खिलाफ आवाज उठाने एवं संघर्ष करने वाली साहसी महिलाओं को नीरजा भनोट पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। सतहत्तर नंबर है, संयुक्त राष्ट्र का ससाकावा पुरस्कार। ससाकावा पुरस्कार किस क्षेत्र में किए गए कार्य को सम्मान देने के लिए दिया जाता है? तो ये है आपदा जोखिम न्यू-, न्यूनीकरण। किस क्षेत्र में दिया जाता है? आपदा जोखिम न्यूनीकरण के क्षेत्र में। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष कितने नोबेल प्राइज पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं? कितना नोबेल प्राइज पुरस्कार प्रतिवर्ष दिया जाता है? तो ये है छः। कितना है? छः।
उनासी नंबर है, निम्नलिखित में से किस विषय पर नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता है? किस विषय पर नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता है? तो गणित में नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता है। नोबेल पुरस्कार की स्थापना किस देश ने की थी? तो ये जो है स्वीडन किया था नोबेल पुरस्कार का स्थापना। इक्यासी नंबर है, नोबेल पुरस्कार किस देश द्वारा दिए जाते हैं? तो नोबेल पुरस्कार स्वीडन द्वारा दिया जाता है, स्वीडन। बेरासी नंबर है, नोबेल पुरस्कार किसकी स्मृति में दिए जाते हैं? तो नोबेल पुरस्कार जो है अल्फ्रेड नोबेल के स्मृति में दिया जाता है। बेरासी का बी हो जाएगा। तिरासी है, नोबेल पुरस्कार अधिक से अधिक कितने लोगों की भागीदारी में दिया जा सकता है? अधिक कितना से कितना होना चाहिए? अधिक से अधिक तीन होना चाहिए। चौरासी नंबर है, नोबेल पुरस्कार कब आरंभ किए गए? नोबेल पुरस्कार जो है 1901 ईस्वी में आरंभ किया गया। पचासी नंबर है, भारत को प्रथम नोबेल पुरस्कार किस विषय के लिए दिया गया था? किस विषय के लिए सबसे पहले जो है भारत को नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो ये है साहित्य के क्षेत्र में, साहित्य में। छियासी नंबर है, सीवी रमन को नोबेल पुरस्कार मिला था वर्ष। सीवी रमन को जो है नोबेल पुरस्कार किस वर्ष में मिला था? तो 1930 में मिला था, 1930 में। सतासी नंबर है, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किस वर्ष से प्रदान किए जा रहे हैं? उन्नीस सौ उनहत्तर से। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कब से प्रदान किया जा रहा है? उन्नीस सौ उनहत्तर से। अट्ठासी है, नोबेल पुरस्कार विजेता, नोबेल पुरस्कार विजेता प्रथम भारतीय हैं। प्रथम भारतीय कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर। कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर। नवासी नंबर है, सुब्रह्मण्यम चंद्रशेखर को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला? सुब्रह्मण्यम चंद्रशेखर को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला? तो भौतिकी के क्षेत्र में। हरगोविंद खुराना को किस क्षेत्र में विशिष्ट योगदान के लिए नोबेल पुरस्कार मिला? तो वो है चिकित्सा व शरीर विज्ञान में। हरगोविंद खुराना को चिकित्सा एवं शरीर विज्ञान में नोबेल पुरस्कार मिला। इक्यानवे है, प्रोफेसर अमर्त्य सेन को किस वर्ष अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिला? तो उन्नीस सौ अंठानवे में अमर्त्य सेन को जो है अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला। बिरानवे नंबर क्वेश्चन है, भारतीय मूल के दो अमेरिकी नागरिक जिन्हें प्रतिष्ठित नोबेल पुरस्कार मिला है, भारतीय मूल के दो अमेरिकी नागरिक हैं, ये कौन है? तो ये है हरगोविंद खुराना व सुब्रह्मण्यम चंद्रशेखर। तिरानवे नंबर है, नोबेल पुरस्कार विजेताओं एवं उनके संबंधित विशिष्ट योगदान के क्षेत्रों के युग्मों में से कौन सही सम्मिलित नहीं है? कौन इसमें सही नहीं है ये बताना है। तो तिरानवे का है ये हरगोविंद खुराना को जो है भौतिकी में, ये क्या है? गलत है। हरगोविंद खुराना को भौतिकी में गलत है। हरगोविंद खुराना को किस क्षेत्र में मिला है? तो हर, इनको मिला है हरगोविंद खुराना के चिकित्सा, चिकित्सा व शरीर विज्ञान में मिला है। ठीक है, चिकित्सा व शरीर विज्ञान में, तो ये गलत है। चौरानवे नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन दो भारतीयों को का भौतिकी के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया है? भौतिकी के क्षेत्र में किनको दिया गया है? तो वो है सीवी रमन और सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को। पंचानवे है, नोबेल पुरस्कार से सम्मानित भारतीय मूल के साहित्यकार हैं। भारतीय मूल के कौन सा साहित्यकार हैं जो नोबेल पुरस्कार से पुरस्कृत हैं? तो वो हैं B S Naipaul, B S Naipaul. छियानवे नंबर है, रविंद्रनाथ टैगोर को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? रविंद्रनाथ टैगोर को 1913 में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था, 1913 में। संतानवे है, निम्नलिखित में से किन्हें नोबेल पुरस्कार नहीं मिला है? जवाहरलाल नेहरू को नोबेल पुरस्कार नहीं मिला है। अंठानवे नंबर क्वेश्चन है, प्रोफेसर अमर्त्य सेन को निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में में से उनके महत्वपूर्ण योगदान के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? अमर्त्य सेन को जो है किस क्षेत्र में मिला था? तो वो है अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। निन्यानवे है, नोबेल पुरस्कार जीतने वाला पहला भारतीय अर्थशास्त्री था। पहला भारतीय अर्थशास्त्री कौन थे जो नोबेल पुरस्कार जीते? तो वो है अमर्त्य सेन। एक सौ नंबर क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार किसने स्थापित किया था? कौन स्थापित किए थे अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार? तो ये है स्वीडन का सेंट्रल बैंक। 101 नंबर क्वेश्चन है, मैरी क्यूरी को दो भिन्न नोबेल पुरस्कार किन किन श्रेणियों में मिले हैं थे? तो मैरी क्यूरी को किन किन क्षेत्र में मिला था नोबेल पुरस्कार? तो वो है भौतिकी और रसायन, भौतिकी तथा रसायन। एक सौ एक सौ दो है, नोबेल पुरस्कार प्रतिवर्ष कहाँ बांटे जाते हैं? तो नोबेल पुरस्कार जो है स्टॉकहोम में बांटा जाता है। तिरानवे, एक सौ तीन नंबर क्वेश्चन है, किस अर्थशास्त्री को वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में गरीबी और अकाल पर किए गए उसके अध्ययनों के लिए अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? तो ये है अमर्त्य सेन। 104 नंबर क्वेश्चन है, सीवी रमन को किस क्षेत्र में कार्य करने के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? सीवी रमन को जो है किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? तो वो है प्रकाश प्रकीर्णन, प्रकाश प्रकीर्णन में। 105 नंबर क्वेश्चन है, नोबेल पीस प्राइज, नोबेल शांति पुरस्कार प्राप्त करने वाला भारतीय कौन है? तो ये है मदर टेरेसा, मदर टेरेसा। 106 नंबर क्वेश्चन है, कौन सा पुरस्कार वैकल्पिक नोबेल पुरस्कार के नाम से जाना जाता है? राइट लाइवलीहुड पुरस्कार, लाइट, राइट लाइवलीहुड पुरस्कार, 106 का ए हो जाएगा। 107 है, भारत रत्न और अन्य राष्ट्रीय सम्मान का आरंभ कब हुआ? तो ये जो है उन्नीस सौ चौवन में आरंभ हुआ। कब हुआ? उन्नीस सौ चौवन में। अगला क्वेश्चन है, भारत रत्न से विभूषित प्रथम विभूति है। सबसे पहले भारत रत्न जो है किनको मिला था? तो वो है डॉक्टर एस राधाकृष्णन। 109 नंबर क्वेश्चन है, मरणोपरांत प्रथम भारत रत्न किन्हें दिया गया? मरने के बाद जो है भारत रत्न से किन्हें सम्मानित किया गया था? तो वो है लाल बहादुर शास्त्री। 110 नंबर क्वेश्चन है, भारत रत्न से विभूषित प्रथम विदेशी हैं। प्रथम विदेशी जो है कौन है? खान अब्दुल गफ्फार खान। 111 नंबर क्वेश्चन है, देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित होने वाले प्रथम पूर्णतः विदेशी व्यक्ति हैं। सब देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित होने वाले प्रथम पूर्णतः विदेशी व्यक्ति कौन है? तो ये है डॉक्टर नेल्सन, नेल्सन मंडेला। 112 नंबर क्वेश्चन है, भारत के एकमात्र नेता जिन्हें संघीय गृह मंत्री के पद पर रहते हुए भारत रत्न से सम्मानित किया गया, तो वो कौन है? गोविंद बल्लभ पंत। 113 नंबर क्वेश्चन है, किस विदेशी नागरिक को भारत रत्न सम्मान प्रदान किया गया है? तो वो है नेल्सन मंडेला। 114 नंबर क्वेश्चन है, भारत रत्न का डिजाइन किस वृक्ष के पत्ते की तरह बनाया गया है? तो पीपल के का वृक्ष का जो है पत्ते की तरह भारत रत्न का डिजाइन बनाया गया है, पीपल का वृक्ष हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा 114 का। 115 है, निम्न में से भारत रत्न पाने वाला पहला संगीतकार कौन था? सबसे पहला संगीतकार कौन थे? M S Subbulakshmi, M S Subbulakshmi. 116 number question है, निम्नलिखित में से भारत रत्न पाने वाले कौन हैं? भारत रत्न पाने वाले जो हैं निम्नलिखित में से कौन है? तो अटल बिहारी वाजपेयी को भी भारत रत्न मिला है, सचिन तेंदुलकर को भी मिला है, लता मंगेशकर, सभी विकल्प सही हैं, सभी हो जाएगा, डी हो जाएगा। 117 नंबर क्वेश्चन है, प्रथम भारत रत्न सम्मान किसे मिला? सबसे पहला जो है भारत रत्न सम्मान जो है, प्रथम भारत रत्न सम्मान किसे मिला? तो वो है सीवी रमन। 118 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे भारत रत्न नहीं मिला है? किसको जो है भारत रत्न नहीं मिला है? तो वो है बलदेव सिंह, बाकी सभी को भारत रत्न मिला हुआ है। 119 नंबर क्वेश्चन है, भारत रत्न सम्मान प्राप्त करने वाली पहली महिला है। पहली महिला कौन है जिसको भारत रत्न मिला था? तो वो है इंदिरा गांधी। 120 नंबर क्वेश्चन है, भारत रत्न का सम्मान पाने वाला खेलों का पहला व्यक्ति है। भारत रत्न जो है खेल में जो है सबसे पहला किसको मिला था? तो वो है वो सचिन तेंदुलकर हैं, सचिन तेंदुलकर। 121 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है? सबसे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा है? तो ये भारत रत्न ही है, भारत रत्न। 122 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत का सर्वोच्च सैनिक अलंकरण है? सैनिक के क्षेत्र में जो है सबसे बड़ा पोस्ट कौन सा है, सबसे बड़ा क्या है? तो ये है परमवीर चक्र। कौन सा है? परमवीर चक्र।
सेना के क्षेत्र में। 123 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सर्वोच्च पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार है? सर्वोच्च पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार कौन सा है? तो ये है गोल्डन पांडा पुरस्कार, गोल्डन पांडा पुरस्कार। 124 नंबर क्वेश्चन है, कौन सा पुरस्कार सम्मान केवल रक्षा कर्मियों को दिया जाता है? तो रक्षा कर्मियों को कौन सा सम्मान दिया जाता है? ये अशोक चक्र दिया जाता है। 125 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से गोल्डन गोल्डमैन पुरस्कार किससे संबंधित है? तो गोल्डमैन पुरस्कार जो है वो पर्यावरण से संबंधित है। 126 नंबर क्वेश्चन है, जीडी गोयनका पुरस्कार डैश के निर्माण और कारण को आगे बढ़ाने में व्यक्तियों द्वारा किए गए योगदान की पहचान करने के लिए स्थापित किया गया था। जीडी गोयनका पुरस्कार जो है किसके लिए दिया जाता है? तो ये जो है पत्रकारिता के लिए। 127 नंबर क्वेश्चन है, मिस वर्ल्ड पुरस्कार की शुरुआत हुई। मिस वर्ल्ड पुरस्कार जो है कब शुरुआत हुआ? तो उन्नीस सौ इक्यावन में सबसे पहले मिस वर्ल्ड पुरस्कार दिया गया। 128 नंबर क्वेश्चन है, मिस यूनिवर्स का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय कौन थी? सबसे पहले मिस यूनिवर्स का खिताब जो है कौन जीती थी? तो ये है सुष्मिता सेन। एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन है, मदर टेरेसा के बाद किस भारतीय ने नोबल शांति पुरस्कार प्राप्त किया? मदर टेरेसा के बाद जो है कौन नोबल शांति पुरस्कार प्राप्त किया? तो ये है कैलाश सत्यार्थी। और 130 नंबर क्वेश्चन है, ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड किसके द्वारा दिया जाता है? ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड जो है किसके द्वारा दिया जाता है? Bill and Melinda Gates Foundation के द्वारा ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड दिया जाता है। तो हम लोग देखें इस वीडियो में प्रमुख पुरस्कार तथा सम्मान का 171 से लेके 130 क्वेश्चन तक, टोटल 130 क्वेश्चन था। Thank you for watching this video, thank you so much.